हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार से फिर हमारे YouTube channel SK online centre में। आज हम बात करने वाले हैं Staff Selection Commission यानी SSC GD, जिसका इंतज़ार बहुत सारे बच्चों का था। अब इंतज़ार ख़त्म हो चुका है क्योंकि इसका फॉर्म ऑनलाइन शुरू हो चुका है। इसको कैसे ऑनलाइन आवेदन करेंगे, क्या-क्या आपको डॉक्यूमेंट लगेगा, अगर आप फ्रेश स्टूडेंट हैं तो कैसे इस फॉर्म को अप्लाई करेंगे, अगर आप इस फॉर्म को पहले से अप्लाई कर चुके हैं तो इस फॉर्म को कैसे आप रिन्यूअल करेंगे, स्टेप बाय स्टेप सारी जानकारी इस वीडियो में हम बताएंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं मेरे सामने इसका होम साइट है। जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। ठीक है, इसको मैं लॉगिन करने से पहले मैं आपको बता दूं कितनी पोस्ट है, कितनी फीस है, कितनी एज है, ठीक है, किस विभाग में कितनी पोस्ट है, सब कुछ इस वीडियो में जानने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए इस पर क्लिक करते हैं। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर दिखाई देगा, जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपको दिखाई देगा इंपॉर्टेंस डेट। ठीक है, चौबीस ग्यारह दो हज़ार तेईस से इस फॉर्म को फिलअप किया जा रहा है और इकतीस बारह दो हज़ार तेईस तक इस फॉर्म को फिलअप किया जाएगा। जो आप अमाउंट पे करेंगे वो आप एक एक दो हज़ार चौबीस तक पेमेंट कर सकते हैं। करेक्शन का डेट जो है चार और छः के बीच में जनवरी 2024 तक रहेगा। इसका जो एग्जाम डेट है, जो आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा यानी जिसको सीबीटी भी बोलते हैं, 20 फरवरी से 12 मार्च 2024 तक रहेगा। ठीक है, एडमिट कार्ड आपका एग्जाम से पहले अवेलेबल करा दिया जाएगा। इस कैटेगरी में आएंगे तो आपको दिखाई देगा कितनी इसकी फीस है। जनरल, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी वालों के लिए हंड्रेड रुपीज़ है, एसटी एससी के लिए जीरो रुपीज़ है और ऑल कैटेगरी फीमेल के लिए जीरो रुपीज़ है। ठीक है, इसके बाद आगे बढ़ेंगे तो SSC GD constable recruitment 2023, age यहाँ पर दिया हुआ कितनी एज चाहिए, 18 से 23 वर्ष आपकी उम्र होनी चाहिए। ठीक है, अगर आपको आयु में छूट चाहिए जैसे एस टी एस सी या ओबीसी कैटेगरी के हैं तो आपको छूट दिया जाएगा। टोटल पोस्ट यहाँ पे देख पा रहे हैं, वैकेंसी डिटेल, टोटल वैकेंसी यहाँ पर छब्बीस हज़ार एक सौ छियालीस पोस्ट है। इसको आगे भी वैकेंसी को बढ़ाया जा सकता है। ठीक है, यानी लगभग शायद पचहत्तर हज़ार वैकेंसी के आसपास आने वाली है। अभी फिलहाल इतना ही जारी किया गया है। ठीक है, इसके बाद बीएसएफ के लिए छः हज़ार एक सौ चौहत्तर पोस्ट है। ठीक है, CISF में ग्यारह हज़ार पच्चीस पोस्ट है, CRPF में तैंतीस सौ सैंतीस पोस्ट है। ठीक है, एसएसबी में छः सौ पैंतीस पोस्ट है, ITBP में इकतीस सौ नवासी पोस्ट है, आसाम राइफल में चौदह सौ नब्बे पोस्ट है, SSF में दो सौ छियानवे पोस्ट है। ठीक है, आप जिस भी पोस्ट में ऑनलाइन करना चाहते हैं आप पोस्ट को देख सकते हैं। आपकी eligibility क्या होनी चाहिए, क्लास टेंथ मांगा गया है। ठीक है, इसके बाद हम नीचे आएंगे तो वहाँ पर दिखाई देगा SSC GD constable notification में आप कैटेगरी वाइज यहाँ पर जो कि देख सकते हैं मेल के लिए कितना सीट है और फीमेल के लिए कितना सीट है, ठीक है। जनरल, ईडब्ल्यूएस, ओबीसी, एससी और एसटी के लिए भी टोटल यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। तो आप इसको अच्छे से अपना पढ़ लीजिएगा, देख लीजिएगा, ये आपको सरकारी रिजल्ट पे आपको आसानी से मिल जाएगी, ठीक है। पूरी डिटेल यहाँ पर दिया हुआ है। इसके बाद नीचे आएंगे, फिजिकल eligibility यहाँ से दिखाई देगी, हाइट, चेस्ट, रनिंग आप देख पा रहे हैं। ओबीसी, एसटी वालों के लिए 170 सेंटीमीटर और चेस्ट आपका 80 से 85 रहेगा। मेल के लिए, मेल एसटी के लिए एक सौ बासठ सेंटीमीटर आपकी हाइट होनी चाहिए। मेल एसटी के लिए आपका छिहत्तर से अस्सी सेंटीमीटर आपका होना चाहिए। फीमेल का जो कि हाइट एक सौ सत्तावन होना चाहिए और एसटी का जो कि एक पचास होना चाहिए, ठीक है। और फीमेल का चेस्ट नहीं नापा जाता है इसलिए इसको छोड़ देंगे। रनिंग आप देख पा रहे हैं ओबीसी वालों के लिए पाँच किलोमीटर है चौबीस मिनट में और एसटी वालों को भी चौबीस मिनट में आपका पाँच किलोमीटर है, ठीक है। फीमेल कैटेगरी में आएंगे तो साढ़े आठ मिनट में आपको सोलह सौ मीटर दौड़ना है और यहाँ पर भी एसटी कैटेगरी में साढ़े आठ मिनट में आपको सोलह सौ मीटर दौड़ना है, ठीक है। अब नीचे आएंगे, आप भी और notification को पढ़ सकते हैं अच्छे से। नीचे आएंगे तो अप्लाई ऑनलाइन का ऑप्शन दिया हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आप इस वाले साइट पर चले आएंगे, या आप गूगल पर टाइप करेंगे SSC तो आप इस पे चले आएंगे, ठीक है। तो आप हम बात करेंगे इस फॉर्म को कैसे अप्लाई करेंगे। जैसे ही आप इस पे आएंगे आपको अपना यूजर नेम, पासवर्ड, ये जो है कैप्चर कोड फिल करके लॉगिन कर सकते हैं। अगर आप पुराने स्टूडेंट हैं, अगर आप जो कि SSC का कोई भी फॉर्म फिलअप किया हो, जैसे आप SSC एमटीएस हो गया, SSC सीएचएसएल हो गया, यानी SSC के थ्रू जो भी अपने फॉर्म फिलअप किया हो उसका रजिस्ट्रेशन नंबर आप यहाँ से फिल कर सकते हैं, पासवर्ड फिल करके लॉगिन कर सकते हैं। अगर आपको पासवर्ड नहीं पता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन देता है यहाँ पर, जो कि फॉरगेट पासवर्ड कर सकते हैं। अगर आप नए कैंडिडेट हैं, नए यूजर हैं, आप फ्रेश स्टूडेंट हैं, तो इस फॉर्म को कैसे अप्लाई करेंगे, तो इस वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे हम न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन नाउ पे।
जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का डैशबोर्ड ओपन होगा। पहला बेसिक डिटेल का, दूसरा आपका एडिशनल एंड कॉन्टैक्ट डिटेल का, तीसरा आपका डिक्लेरेशन का, ठीक है। तो हम चलते हैं सबसे पहले बेसिक डिटेल में। बेसिक डिटेल में क्या आपके पास आधार कार्ड है? अगर आधार कार्ड है तो यस करिए, ठीक है। इसके बाद आप अपना आधार नंबर, आधार कार्ड को कंफर्म करेंगे। अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो यहाँ पर नो करेंगे, ठीक है। इसके बाद नीचे आएंगे तो आईडी टाइप ऑफ इसमें आप चूज करेंगे driving licence, employee ID, PAN card, passport, school या कॉलेज आईडी या वोटर आईडी, जो भी आप देना चाहते हो यहाँ से चूज कर सकते हैं। जैसे मैं पैन कार्ड चूज करता हूँ तो पैन कार्ड में आपको आईडी कार्ड का नंबर यहाँ से फिल करना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे तो मेरे पास आधार कार्ड है इसलिए हम आधार कार्ड यहाँ से चूज करेंगे। आधार कार्ड को फिल करके आगे बढ़ेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर अपना नाम फिल करेंगे, नाम को वेरीफाई करेंगे, ठीक है। क्या आपका नाम पहले से चेंज है? अगर चेंज है तो इसको यस करिए और उस नाम को फिल करिए जो आपका चेंज है। अगर नहीं है तो सीधे नो करिए। इसके बाद आप अपने पिता का नाम, पिता का नाम को कंफर्म करिए।
माता का नाम फिल करिए, माता का नाम को कंफर्म करिए, डेट ऑफ बर्थ यहाँ से फिल करिए, ठीक है, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ हो। इसके बाद डेट ऑफ बर्थ यहाँ से कंफर्म करिए। इसके बाद आगे बढ़ेंगे तो आपका हाई स्कूल का जो कि डिटेल पूछा जाएगा, तो एजुकेशन बोर्ड आप देंगे, हाई स्कूल किस बोर्ड से आपने पास किया, UP board, CBSE board, ICSE board, जिस भी बोर्ड से आपने पास किया वो यहाँ से चूज कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद बोर्ड के नाम को कंफर्म करेंगे यहाँ से जो भी आपका है। इसके बाद हाई स्कूल का रोल नंबर फिल करेंगे, रोल नंबर को कंफर्म करेंगे, पासिंग ईयर देंगे, किस सन में आपने हाई स्कूल पास किया है, ठीक है। इसके बाद पासिंग ईयर को कंफर्म करेंगे, जेंडर यहाँ से देंगे, मेल फीमेल या ट्रांसजेंडर, जेंडर को वेरीफाई करेंगे। इसके बाद लेवल ऑफ एजुकेशन क्वालिफिकेशन, यानी आपका लेवल क्या है, high school, twelfth, diploma, graduation, post graduation या पीएचडी, जो भी आपका रहा है यहाँ से दे सकते हैं। हाई स्कूल है या इंटरमीडिएट है तो यहाँ से चूज करेंगे। इसके बाद मोबाइल नंबर देंगे, मोबाइल नंबर को वेरीफाई करेंगे, ईमेल आईडी देंगे, ईमेल आईडी को वेरीफाई करेंगे। इसके बाद स्टेट या यूनियन ऑफ परमानेंट एड्रेस यहाँ से देंगे, किस स्थान से इस फॉर्म को फिलअप कर रहे हैं, उत्तर प्रदेश, त्रिपुरा, नागालैंड, राजस्थान, पंजाब, जिस भी स्टेट से इस फॉर्म को फिलअप कर रहे हैं उसको यहाँ से चूज करेंगे। इसके बाद सेव पर क्लिक करेंगे, ठीक है। जैसे ही आप सेव पर क्लिक करेंगे आपके मोबाइल नंबर पर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर सेंड कर दिया जाएगा। जैसे आप सब कुछ फिलअप कर लेंगे, इसके बाद आपको पासवर्ड क्रिएट करने का ऑप्शन आएगा, तो पासवर्ड को क्रिएट कर लीजिएगा। इसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, जैसे कि आप देख पा रहे हैं मैंने फिल किया, इसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, जैसे ही आप आगे बढ़ेंगे आपको यहाँ से एडिशनल एंड कॉन्टैक्ट डिटेल का ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पर कैटेगरी चूज करेंगे, जनरल है, ई डब्ल्यू एस है, ओ बी सी है, एस टी है या एस सी है, जो भी आपका कैटेगरी हो ऐसा दे सकते हैं। इसके बाद कैटेगरी को वेरीफाई करेंगे, नेशनलिटी यहाँ से चूज रहेगा आपका, ठीक है, सिटीजन ऑफ इंडिया। इसके बाद आइडेंटिफिकेशन यहाँ से देंगे, आपका कोई कटा हो, मोल हो, ठीक है, जो भी आपका मार्क हो यहाँ से दे सकते हैं। या आपके पास पी डब्ल्यू डी डिसेबिलिटी है, अगर है तो यस करिए और नो करिए। इसके बाद नीचे आएंगे, ठीक है, तो परमानेंट एड्रेस यहाँ से फिल करेंगे, स्टेट या यूनियन चूज करिए, किस स्टेट इस फॉर्म को फिलअप कर रहे हैं, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट देंगे, जैसे आप मैं उत्तर प्रदेश चूज करता हूँ, यहाँ पर जैसे हम उत्तर प्रदेश चूज करेंगे आपको यहाँ से डिस्ट्रिक्ट का लिस्ट दिखाई देगा, जिस भी डिस्ट्रिक्ट से आपको फिलअप करना है यहाँ चूज कर सकते हैं। पिन कोड देंगे उस एरिया का आप, अगर आपका परमानेंट एड्रेस और जो कि आपका प्रेजेंट एड्रेस दोनों सेम है तो इसको यस करिए, और अलग अलग है तो अलग अलग फिल करेंगे। इसके बाद हम सेव करेंगे, इसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, ठीक। इसके बाद जैसे ही हम आगे बढ़ेंगे आपके यहाँ से बेसिक डिटेल, इसके बाद additional and contact detail save हो जाएगा। इसके बाद I agree पर क्लिक करेंगे, ठीक है। I agree पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ से प्रीव्यू को चेक कर सकते हैं, ड्राफ्ट प्रिंट यहाँ से निकाल सकते हैं। इसके बाद फाइल सबमिट पर क्लिक करेंगे। जैसे हम फाइल सबमिट पर क्लिक करेंगे इस तरह से, ठीक है, आपके मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी पर ओटीपी को सेंड किया जाएगा। कैप्चर कोड फिल करेंगे, इसके बाद सबमिट पर क्लिक करेंगे, ठीक है। इसके बाद यहाँ से क्लोज करेंगे। आप देख पा रहे हैं you have successfully update your registration, your registration number is, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आ जाएगा। इसको क्लोज करेंगे।
जैसे आप क्लोज करेंगे, आप यहाँ पर देख पा रहे हैं constable GD in central armed police force यानी SSC GD के थ्रू जितने भी फॉर्म आपको फिलअप किया जा रहा है वो आपको यहाँ से शो करेगा। यानी SSC के थ्रू जो भी फॉर्म फिलअप किया जा रहा है आपको यहाँ से एक लिस्ट दिखाई देगी। जिस भी फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं केवल आप इस पर क्लिक करेंगे अप्लाई नाउ पे। अगर प्रिंट आउट निकालना चाहते हो तो इस पर क्लिक कर सकते हैं। पेमेंट करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करेंगे। पेमेंट का स्टेटस देखना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करेंगे। अप्लीकेशन का स्टेटस देखना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करेंगे। अगर आपका पेमेंट फंस चुका है, पेमेंट आपके मोबाइल से कट चुकी है, ठीक है, तो आप केवल इस पर क्लिक करिए, डबल वेरिफिकेशन आप पेमेंट पे, एक ही बार में आपका पेमेंट सक्सेसफुली हो जाएगा, ठीक है। हम चलते अप्लाई वाले ऑप्शन पे, इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको पूरी डिटेल यहाँ से दिखाई दी, आप देख पा रहे हैं आपका नाम दिखाई देगा। नीचे आएंगे हम, नीचे आने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा जो अपने रजिस्ट्रेशन करते वक्त दिया था। इसके बाद नीचे आएंगे हम, नीचे आएंगे तो यहाँ से पूछा जाएगा क्या आप एक सर्विसमैन है, अगर है तो यस करिए और नो करिए, ठीक है। इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। ये आपको आयु में छूट चाहिए, अगर चाहिए तो यस करिए। यस करेंगे तो आपको यहाँ से ओबीसी का ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पे जो भी आपका दिखाई देगा, अगर आप ओबीसी है तो ओबीसी चूज करिए, अगर आयु में छूट नहीं चाहिए तो सीधे आपको नो करिए, ठीक है। इसके बाद क्या आपने एनसीसी किया है, अगर किया है तो इसको यस करिए। इसके बाद एनसीसी में आपका कौन सा सर्टिफिकेट है, एबीसी जो भी आपका रहा है यहाँ से चूज कर सकते हैं। प्रेफरेंस ऑफ एग्जाम सेंटर आप कहाँ देना चाहते हैं, जहाँ भी आप देना चाहते हैं दे सकते हैं। इसमें बनारस चूज कर लेता हूँ, तो यहाँ से जो कि लखनऊ यहाँ से दे देता हूँ या प्रयागराज यहाँ से दे देता हूँ, ठीक है। इसके बाद यहाँ से जो कि पटना दे देता हूँ, यानी तीन सेंटर आपको चूज करने का ऑप्शन दिखाई देंगे। इसके बाद आगे बढ़ेंगे, मीडियम और कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन किस लैंग्वेज में देना चाहते हैं, हिंदी, इंग्लिश, असमिया, बंगाली, जिस भी लैंग्वेज में आप देना चाहते हैं उसको यहाँ से चूज कर सकते हैं। लैंग्वेज को कंफर्म करेंगे। इसके बाद आपका डोमिसाइल कहाँ का है, किस स्टेट का है, इसमें उत्तर प्रदेश का है तो उत्तर प्रदेश यहाँ चूज करेंगे। उसके बाद स्टेट को के बाद स्टेट को कंफर्म करेंगे। डिस्ट्रिक्ट ऑफ डोमिसाइल यानी किस डिस्ट्रिक्ट में आपका डोमिसाइल है, इसमें मैंने बलिया का है, इसको कंफर्म करेंगे यहाँ से। इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर इंग्लिश में लिखा है, मैं आपको हिंदी में पढ़ के बता देता हूँ। यहाँ पर इन्होंने पूछा हुआ है क्या आप अपने मूल राज्य या केंद्र शासित प्रदेश से दूसरे राज्य केंद्र शासित प्रदेश में चले गए हैं, अगर ऐसा कुछ है तो यस करिए और नो करिए, ठीक है। इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। तो इसमें आपको कोई छेड़छाड़ नहीं करनी है। नीचे आएंगे तो प्रेफरेंस ऑफ पोस्ट, किस प्रेफरेंस को सबसे पहले आप देना चाहते हैं, यहाँ पर पोस्ट का डिटेल दिया हुआ है, आप देख पा रहे हैं। जैसे आप कौन सा पोस्ट सबसे पहले लेना चाहते हैं, CISF, CRPF, SSB, ITBP, Assam rifle, जो भी आप लेना चाहते हो यहाँ से चूज कर सकते हैं। जैसे मुझे CISF पहले चाहिए, इसके बाद यहाँ पर बी ऑप्शन यहाँ पर देंगे, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ेंगे तो BSF चाहिए, BSF को यहाँ से ए करेंगे, ठीक है। इसी प्रकार आप जो है सातों प्रेफरेंस को आप अपने हिसाब से फिल करेंगे। जो प्रेफरेंस आपने इसमें फिल किया है वही प्रेफरेंस आपको यहाँ से फिल करना है। इसके बाद हम नीचे आएंगे तो हाईएस्ट क्वालिफिकेशन आपके पास क्या है, जो भी आपका हाईएस्ट क्वालिफिकेशन है आप यहाँ से दे सकते हैं। अगर आपने इंटरमीडिएट किया है तो इंटरमीडिएट चूज करिए, अगर आपने बीए किया है तो बीए चूज कर सकते हैं। जैसे मेरा इंटरमीडिएट है तो इंटरमीडिएट चूज करेंगे। बाद आगे बढ़ेंगे तो टेंथ स्टैंडर्ड या उसके समक्ष जो भी डिग्री है यहाँ से चूज कर सकते हैं। जैसे मेरा टेंथ है तो टेंथ चूज करेंगे।
उसके बाद स्टेटस, स्टेटस पास है या पेयरिंग है, पास यहाँ से देंगे, ठीक है। इसके बाद आपने किस तरह में पास किया वो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर से ले लेगा, किस स्टेट से पास किया वो यहाँ से ले लेगा, किस बोर्ड या यूनिवर्सिटी से पास किया वो यहाँ से ले लेगा। इसके बाद आपका रोल नंबर दिखाई देगा। इसके बाद परसेंटेज यहाँ से देंगे। इसके बाद अगर आपका C G P S, C B S E board से है तो इसको यहाँ से दे सकते हैं। इसके बाद आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर पूछा है के द्वारा जो भी डिटेल दिया गया है वो सही है, तो हाँ मेरे द्वारा जो भी डिटेल दिया गया है या फिल किया गया है वो सब कुछ सही है, इसको यस करेंगे। इसके बाद नीचे आएंगे हम तो आपका एड्रेस दिखाई देगा। इसके बाद आगे बढ़ेंगे तो फोटो एंड सिग्नेचर का ऑप्शन दिखाई देगा। आप यहाँ से चूज फाइल पे जाके जहाँ भी आपने फोटो रखा है उस पर क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद अपलोड करेंगे। फोटो में आपको एक बात ध्यान रखनी है कि डेट ऑफ फोटो होना जरूरी है, ठीक है, यानी तीन महीने से पहले का होना चाहिए, उस पर डेट ऑफ फोटो लिखा होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद आप यहाँ पर अपना सिग्नेचर अपलोड करेंगे। इसके बाद इसको यस पर क्लिक करेंगे, ठीक है। इसके बाद नीचे आएंगे तो I agree पर क्लिक करेंगे। इसके बाद जो है कि आप कैप्चर कोड को फिल करेंगे। इसके बाद प्रीव्यू पर क्लिक करेंगे, ठीक है। जैसे ही आप प्रीव्यू पर क्लिक करेंगे आपका फोटो एंड सिग्नेचर अपलोड हो जाएगा। इसके बाद आपका जो कि प्रीव्यू चेक करने का ऑप्शन खुल जाएगा। तो आप प्रीव्यू को अच्छे से मिला लेंगे कि मेरे द्वारा जो भी डिटेल फिल किया गया वो सही है। आप देख पा रहे फोटो पे मैंने यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूँ, यहाँ पर डेटा फोटो किस तरह पर लगाएंगे। आप देख पा रहे हैं यहाँ पर डेटा फोटो मैंने टाइप किया हुआ है। इसके बाद सिग्नेचर को अपलोड करेंगे। इसके बाद अगर कुछ लगता है कि आपको गलत हो गया है, एडिट या मॉडिफाई कर सकते हैं, वरना सबमिट पर क्लिक करेंगे। जैसे आप सबमिट पर क्लिक करेंगे, अगर आप फीमेल कैटेगरी के फीमेल कैटेगरी के होंगे तो सीधे सीधे आपका प्रिंट आउट निकल जाएगा। अगर मेल कैटेगरी के होंगे, ओबीसी होंगे, तो आपका यहाँ से पेमेंट करना पड़ेगा, ठीक है। तो आप यहाँ से पेमेंट कर लीजिएगा जिस भी माध्यम से पेमेंट करना चाहते हैं। पेमेंट करने के बाद आप यहाँ से अपना फाइनल प्रिंट आउट यहाँ से निकाल सकते हैं, जैसा कि मैंने शुरू में बता दिया है, ठीक है। अगर पेमेंट नहीं किया तो कोई प्रॉब्लम नहीं, आप यहाँ से जो कि दोबारा से पेमेंट कर सकते हैं। अगर पेमेंट आपका फंस चुका है तो घबराने की कोई जरूरत नहीं। डबल वेरिफिकेशन आप पेमेंट पर क्लिक करके आप अपना पेमेंट को सक्सेस करा सकते हैं। अगर आपको लगता है कि रजिस्ट्रेशन करते वक्त कुछ गलत हो गया है तो आप इस वाले ऑप्शन पे जाएंगे, मॉडिफाई रजिस्ट्रेशन नंबर पर क्लिक करेंगे, रजिस्ट्रेशन को मॉडिफाई कर सकते हैं, ठीक है। मेरी सारी जानकारी इस वीडियो में आपको प्रोवाइड की किस तरह से आप SSC GD के लिए ऑनलाइन आवेदन करेंगे। बावजूद भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो रही है तो कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करिएगा, मैं आपको उसका रिप्लाई दे दूंगा। तो आशा है ये वीडियो आप सबको अच्छा लगा होगा, तो Like करिए, कमेंट करिए और ऐसे ही इन्फॉर्मेशन वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पर बने रहिए। जय हिंद दोस्तों।